तो हेलो गाइज खैसे हैं आप लोग आप मस्ती होंगे आप लोगा भाई भी हो रहा है 器 लेके जसमें बहुत ही तगड़ी फोटो एटिंग करना सिखाएंगे अगर आप लोग को भी इस प्रकार की photo editing करना नहीं आता है तो इस वाले वीडियो को पूरा देखिएगा और हम guarantee के साथ कहते हैं आप लोग भी कुछ इस प्रकार की photo editing करना सीख जाएंगे तो चलिए video को start करते हैं बिना किसी देरी के तो आप लोग देखी सकते हैं यह रहा हमारा ओरजनल फोटो तो इस वाले फोटो को एडिट करने के लिए सेयर करेंगे लाइटरों अप्लिकेशन के अंदर तो यह रहा हमारा लाइटरों अप्लिकेशन इसके अंदर हमने फोटो को सेयर कर देंगे तो हमारा फोटो लाइटरों अप्लिकेशन के अंदर सेयर हो चुका है तो चलिए अब हम लाइटरों अप्लिकेशन के अंदर चलते हैं तो जब आप लोग लाइटरों अप्लिकेशन को ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा इतना करने के बाद हम एक preset का link description में दे देंगे आप लोग वहाँ से जाके download कर लिजिएगा उसके बाद इस preset पे click करना है और थोड़ा सा बेट करेंगे हमारा photo loading हो रहा है देख लिजिए गोल गोल भूम रहा है तो हमारा photo एकदम load हो चुगा है इतना करने बाद three dot पे click करेंगे और यहाँ पे copy setting option आ रहा है इस वाले copy setting पे click करना है और यहाँ पे masking पे click करके यहाँ से सही वाले option पे click कर देंगे और इस वाले option से back आ जाएंगे और जिस वाले photo को आप लोगों को edit करना है न उस वाले फोटो को ले लिजिएगा और उस फोटो पे किलिक करेंगे और यहां से तिरी डॉट पे जाएंगे और यहां पे operate setting के निचे paste setting option आ रहा है उस पे किलिक कर देंगे तो आप लोग देखेंगे थोड़ा सा लोडिंग लेगा और बहुत ही अच्छे तरीके से इडिट हो जाएगा जैसा आपका preset रहेगा सेम उसी तरीके से आप लोग का फोटो भी इडिट हो जाएगा तो बहुत ही धीरी धीरे से मैं इसमें बता रहा हूं कि कैसे फोटो को इडिट करना है आप लोग भी एकदम अच्छे तरीके से अपने फोटो को इडिट कर सकते हैं अगर आप लोग इस वाले वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप लोगो अधर वीडियो देखने की आवस्तेक्ता नहीं होगी तो आप लोग देखी सकते हैं before and after इतना करने के बाद सेर्व करेंगे इसको तो जब आप लोग अपने फोटो के अंदर ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा इतना करने के बाद पेंसर वाले एकन पर किलिक करना है और थोड़ा सा नीचे जाएंगे और यहां से इस वाले बरस को ले लेंगे आप लोग इसकी सेटिंग को देख सकते हैं साइच को 14 पर रख लेना है और फोलो को 9 पर कर लेंगे और स्ट्रेंध को भी 8 या 9 पर रख लेन आप लोग भी बहुत ही अच्छे तरीके से फोटो इटिंग करना सीख जाएंगे तो आप लोग देखी सकते हैं कितने अच्छे तरीके से हमारा फेस स्मूथ हो रहा है तो आप लोग भी कुछ इस प्रकार से अपने फोटो के स्मूथ कर लीजीगा तो चलिए बीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर लेते हैं नहीं तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा झाल कर ला है तो आप एक जाएगा झाल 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 जैसा कि आप लोग देखी सकते हैं हमने अपने फोटो को कितने बेहतरीन तरीके से स्मूथ कर लिया है तो आप लोग भी अपने फोटो को कुछ इस प्रकार से स्मूथ कर लिजीगा इतना करने के बाद दोबारा पैंसिल वाले एकन पर किलिक करेंगे और लाइब्रेरी पर जाएंगे थोड़ा से यहां से ऊपर जाएंगे और इस वाले बरस को ले लेंगे और यहां कलर वाले अप्शन पर किलिक करेंगे यहां से रेड़ सिलेक्ट कर लेंगे और यहां से कट कर देंगे उसके बाद इस वाले अप्शन पर आएंगे और पलस वाले आइकन पर किलिक करके एक डूबलिकेट लेयर तयार कर लेने हैं उसके बाद लेयर पर किलिक करेंगे और यहां पर नॉर्माल पर किलिक करके यहां से सॉफ्ट लाइट कर देना है और यहां से कट कर देंगे और अपने फोटो को कुछ इस प्रकार से जूम करेंगे और इस पर कुछ इस प्रकार से अपलाई कर देंगे तो यहां से आप लोग बहुत ही धीरी-धीरी से इसे अपल पर किलिक करेंगे डूबली के लेयर पर किलिक करेंगे इतकी ओप सीटी को कुछ इस प्रकार से इतना करके रख लेना है कुछ 17 या 18 के आसपास तो आप लोग देखी सकते हैं हमारा फोटो कितने बेहतरीन तरीके से स्मूथ है और एडिट हो चुगा है एकदम HD कॉल्टे में तो मैं आसा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो थोड़ा भी है फुल लगा है अगर है फुल लगा होगा तो इस वाले वीडियो के एक लाइक और कमेंट कर दीजिएगा तो मिलते हैं किसी और नए मज़ेदार वीडियो में तब के लिए टाटा बाय बाय